सॉल्यूशंस क्या होता है गाइस? यार सॉल्यूट और सॉल्वेंट से सॉल्यूशन बनता है ना। सॉल्यूट और सॉल्वेंट से क्या बनता है? सॉल्यूशन। सॉल्वेंट क्या होता है? द कंपोनेंट जो कि ज्यादा अमाउंट में, राइट? ये लिखने की जरूरत नहीं है। Solute solvent, solvent is a substance which is present in excess. Binary solution का मतलब क्या होता है? एक सॉल्यूट एक सॉल्वेंट। अगर टर्नरी सॉल्यूशन है इसका मतलब दो सॉल्यूट एक सॉल्वेंट, सॉल्वेंट एक ही होगा। क्लियर है गाइस? अब सॉल्यूशंस कितने तरह के हो सकते हैं? कई तरह के हो सकते हैं। सॉल्यूशंस में भी, सॉल्यूशंस में बी गैसियस, लिक्विड और solids and solids. Okay guys, clear है यहाँ तक? ज्यादातर हम लिक्विड सॉल्यूशंस की बात करेंगे, mostly will be talking about liquid solution. Liquid solution का मतलब क्या है? लिक्विड सॉल्यूशन का मतलब है सॉल्वेंट इज लिक्विड। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? लिक्विड सॉल्यूशन का मतलब है सॉल्वेंट लिक्विड है, लेकिन जो सॉल्यूट है that can be anything, it might be gas, it might be liquid, it might be solid, present in the liquid solvent. ठीक है गाइस, यार एग्जाम्पल तुम्हें पता होनी चाहिए हर एक के। तो सबसे पहले आते हैं गैसियस सॉल्यूशंस पे। गैसियस सॉल्यूशन का मतलब क्या है? सॉल्वेंट इज गैस। तो गैस इन गैस के एग्जांपल देखो, gas in gas, air would be best, हाँ है ना? क्लियर है गाइस? कोई डाउट यहाँ तक? जो हमारा एयर है that is a gas in gas, liquid in gas, इसका एग्जांपल है वाटर इन एयर। ठीक है गाइस, या ब्रोमीन इन क्लोरीन, या acetic acid in nitrogen. These are liquid present in gas. अब आते हैं सॉलिड इन गैस। तुम रियलाइज करोगे ये चीजें याद करने की है, nothing much you can do about it. Solid in gas के एग्जांपल क्या है? Naphthalene in methane.
Iodine in air, camphor in air. ये हमने किन की बात करी है? गैस इन गैस की, और सॉरी गैसियस सॉल्यूशन की, जिसमें तीन आ गए, gas in gas, liquid in gas and solid in gas. तो गैसियस सॉल्यूशन है, अब आते हैं लिक्विड सॉल्यूशन पे। लिक्विड सॉल्यूशन जिसमें सॉल्वेंट क्या है बच्चों? लिक्विड। ठीक है गाइस, तो सबसे पहले आते हैं गैस इन लिक्विड। मोस्टली हम इन्हीं की बात करेंगे लिक्विड सॉल्यूशंस की इन अवर चैप्टर। तो गैस इन लिक्विड का एग्जांपल क्या हो गया? CO2 in water, HCl in benzene. Liquid in liquid, liquid in liquid का एग्जांपल है alcohols in water, bromine in CS2 या CCl4। Okay, अब आते हैं solid in liquid, sugar in water, iodine in CCl4, lead in mercury, NaCl in water. ये हमारे हो गए लिक्विड सॉल्यूशंस। अब आते हैं सॉलिड सॉल्यूशंस पे। Hold on guys,
Vivek sir.
हाँ तो बच्चों हमने गैसियस सॉल्यूशन पढ़ लिए, लिक्विड सॉल्यूशन पढ़ लिए, अब आते हैं सॉलिड सॉल्यूशन, जिसमें हमारा जो सॉल्वेंट है वो क्या है बच्चों? सॉलिड। तो सबसे पहले आते हैं gas in solid. Gas in solid का एग्जाम्पल है हाइड्रोजन इन पैलेडियम। तुम्हें याद होगा S two P D, S two N I, S two P T याद आ रहा है नहीं याद आ रहा है? एल्काइन से एल्कीन, एल्कीन से एल्केन, हाँ है ना? तो ये वही है, hydrogen in palladium, S two P D, P T, N I, ये सारे क्या आ रहे हैं हमारा हो गया गैस इन सॉलिड। अब आते हैं लिक्विड इन सॉलिड, इसके एग्जाम्पल पे आते हैं मरकरी इन हेलियम। नेक्स्ट आते हैं solid in solid, solid in solid, इसका एग्जाम्पल हो गया तुम्हारे alloys. Okay guys, cobalt in N I, hold on, cobalt in N I, gold in silver, P B C L two in P B B R two, basically all your alloys. Okay guys, यहाँ तो कोई डाउट? बेसिकली तुम समझ गए होगे एक चीज, सॉल्यूशन की जो स्टेट है that is the state of the solvent of the solution, ठीक है ना गाइस? जैसे हमने कहा सॉलिड सॉल्यूशन, तो we are trying to say that the solvent is solid. Solid solution का मतलब है the solvent is solid. Okay, physical state of solution is basically the physical state of the solvent in the solution. कोई डाउट यहाँ तक बच्चों? बोलो गाइस।
No sir.
ओके, अब आते हैं solubility of gases, solubility of gases in liquids. ठीक है बच्चों, इस पे आते हैं गाइस। देखो हम solids in, uh, solubility of gases in liquids, मैं लिख दूं पूरा इन लिक्विड्स।
Guys solid in liquid भी होता है, ये तुमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है। Okay, solid in liquid you have already done. कब करा हुआ है पहले मैं उसको बता ही देता हूँ। सॉलिड्स इन लिक्विड जैसे NaCl in water है, ठीक है गाइस। मैं एक काम करूँ, मैं पहले ऊपर वाली लाइन हटा के इसको लिख दूँ, पहले यहीं से शुरू करते हैं। सॉलिड्स इन लिक्विड्स करते हैं सबसे पहले। Let us go systematically, hold on. Solids in liquids. Example लेते हैं। NaCl solid को हमने सॉलिड को लिक्विड में डाला तो वो डिसॉल्व हो जाएगा। It can be written as Na plus aqueous plus Cl minus aqueous. This is a reaction, right guys? मतलब अगर हम dissolution of solids in liquids देखेंगे तो this is the reaction that you get, right? ये रिएक्शन मुझे बताओ, इसमें do you realise और नॉट, इसमें तुम्हारी दो चीजें हो रही है। एक, जब तुमने नमक को पानी में डाला तुम्हारा लैटिस ब्रेक करा, ठीक है ना, lattice energy had to be supplied to break the lattice. और दूसरा क्या हुआ तुम्हारा, जो आयंस बने they got hydrated. So there are two energies, lattice plus hydration. And normally तुम्हारा क्या होता है, लैटिस प्लस हाइड्रेशन क्या आ रहा होता है, overall it comes out positive, endothermic बनता है। ये क्लियर हुई है ये चीज या नहीं हुई? ये जो रिएक्शन है बेसिकली NaCl का पानी में डिसॉल्व होना, this is a endothermic reaction, positive आ रही है, एंडोथर्मिक होती है। ये energy has to be supplied, lattice ज्यादा हो गई, हाइड्रेशन कम हो गई बेसिकली। ये चीज समझ आई नहीं आई? You have to supply energy to break the lattice and hydration में एनर्जी वाज रिलीज। हम कह रहे हैं कि तुम्हें देनी ज्यादा पड़ी तोड़ने के लिए लैटिस को, रिलीज कम हुई, तो ये इसका जो डेल्टा एच होता है वो क्या होता है बच्चों, पॉजिटिव। अब मुझे बताओ दो इफेक्ट, प्रेशर और टेम्परेचर का effect on solubility. That is what we look at, pressure and temperature का इफेक्ट ऑन सॉल्युबिलिटी। टेम्परेचर का देखते हैं, एंडोथर्मिक में टेम्परेचर बढ़ाते हो तो रिएक्शन कहाँ जाती है, फॉरवर्ड या बैकवर्ड? सोच के बताना। ये ली चैटलियर प्रिंसिपल की बात कर रहे हैं हम, जो हमने केमिकल इक्विलिब्रियम में पढ़ा है। एंडोथर्मिक रिएक्शन में टेम्परेचर बढ़ाओगे रिएक्शन कहाँ जाएगी,
फॉरवर्ड।
फॉरवर्ड जाएगी। तो आइडिया इज टेम्परेचर बढ़ाने पे फॉरवर्ड जाने का मतलब क्या है, सॉल्युबिलिटी इंक्रीजेस, हाँ या ना? फॉरवर्ड जाने का मतलब क्या हो गया कि NaCl और ज्यादा डिसॉल्व होगा and will break into ions, तो solubility increases on increase in temperature. Clear हो गई ये चीज? प्रेशर बढ़ाने का क्या इफेक्ट है?
गाइस जो प्रेशर का इफेक्ट होता है वो हमारा सॉलिड्स एंड लिक्विड्स पे नेग्लिजिबल होता है। सॉलिड्स एंड लिक्विड्स में प्रेशर बढ़ाने का effect is almost negligible. I mean normally हम क्या कहेंगे, अभी गैसेस की बात करेंगे चीज ज्यादा क्लियर होगी क्योंकि गैसेस पे प्रेशर का इफेक्ट पड़ रहा होता है सॉल्युबिलिटी पे, ठीक है। लेकिन सॉलिड्स एंड लिक्विड्स में देयर इज नो इफेक्ट या negligible effect of pressure, negligible effect, effect on solubility. कोई दिक्कत यहाँ तक बच्चों? बोलो गाइस। प्रेशर का इफेक्ट नेग्लिजिबल होता है। अब आते हैं, ये था हमारा कौन सा बच्चों, सॉलिड्स एंड लिक्विड्स। अब आते हैं gases in liquids. Guys gases in liquid का एक चीज देखो, ये हमारे को लिक्विड दे रखा है और उसके ऊपर कोई गैस प्रेजेंट है। This is a liquid and we are given gas over the liquid. ठीक है गाइस, पहले मुझे बताओ, कोई भी गैस है, ए गैस को हमने डिसॉल्व किया, मतलब मैं ए एक्वस लिख दूँ इसे कन्वीनियंस के लिए। गाइस ये रिएक्शन कैसी होगी? एंडो एक्सो। सोचो उसी टर्म्स में लैटिस प्लस हाइड्रेशन, हम कहेंगे इसमें लैटिस तो है ही नहीं, तो एक तरीके से हम कह सकते हैं इसके अंदर हाइड्रेशन होगा, प्योरली हाइड्रेशन। मतलब एक तरीके ये जो रिएक्शन है इसका डेल्टा एच क्या होगा बच्चों, पॉजिटिव या नेगेटिव? हाइड्रेशन क्या होता है?
नेगेटिव.
नेगेटिव। तो आइडिया क्या है, ये जो होती है these are exothermic, dissolution of gases in liquids is exothermic. अब अगर तुम टेम्परेचर बढ़ाओगे तो रिएक्शन कहाँ जाएगी बताओ? एक्सोथर्मिक रिएक्शन में अगर तुम Temperature बढ़ाते हो तो रिएक्शन बैकवर्ड जाती है, मतलब तुम्हारी सॉल्युबिलिटी क्या हो जाएगी बच्चों, सॉल्युबिलिटी डिक्रीजेस।
Backward.
क्लियर है यहाँ तक? गुड। प्रेशर बढ़ाओगे तो, अब प्रेशर बढ़ाओगे तो मैं उसको समझा देता हूँ तुम्हें। गाइस हमने प्रेशर बढ़ा दिया यहाँ पे, we have increase the pressure, तो वो प्रेशर को कम करना चाहेगा। हमें बढ़ा दो, हमने ये ली चलिए प्रिंसिपल है कि जो तुम एक्सटर्नल फैक्टर ला रहे हो उसको कम करने की कोशिश कर रहा होता। प्रेशर कम कैसे करेगा? By decreasing the number of molecules of gas. मतलब वो गैस अगर पानी में चली गई तो number of molecules of gas कम हो जाएँगे, नहीं हो जाएँगे? प्रेशर कम हो जाएगा, नहीं हो जाएगा? मतलब हमारा जो गैसेस मॉलिक्यूल्स हैं उसके नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कम करना चाहेगा टू डिक्रीज द प्रेशर। जो एक्सटर्नल हमने वो डाला है, से मतलब हमने फैक्टर लाया उसको नलीफाई करने की कोशिश कर रहा है, प्रेशर बढ़ा दिया, it wants to decrease the pressure. How it will decrease the pressure? By going into liquid, right? और गोइंग इनटू लिक्विड का मतलब है सॉल्युबिलिटी क्या हो गई, बढ़ गई। तो प्रेशर बढ़ाने पे सॉल्युबिलिटी इंक्रीजेस। क्लियर है या नहीं बच्चों, ये चीज बताओ। सॉल्युबिलिटी इंक्रीजेस। यहां तक किसी भी बच्चे को कोई भी डाउट है तो बोलो। बेटा प्रेशर बढ़ाया तो it wants to decrease the pressure. Pressure कैसे डिक्रीज होगा? बाय मॉलिक्यूल्स ऑफ गैस को कम करके। गैस के मॉलिक्यूल्स कम कैसे होंगे? या उनको तुम पानी में भेज दो। जो लिक्विड फेज है उसमें तुम्हारा अगर ज्यादा डिजोल्व हो जाएगा तो मॉलिक्यूल्स ऑफ गैस कम हो जाएंगे, नहीं हो जाएंगे? प्रेशर भी कम हो जाएगा। आइडिया is कि पहले जो गैस थी उसका अब प्रेशर बढ़ाने की वजह से it wants to decrease the pressure. How? By going into solution. Going into solution का मतलब है सॉल्युबिलिटी बढ़ गई। गाइस ये चीज जो मैंने अभी बोली, ये चीज समझ में आई या नहीं आई?
Yes sir.
Clear हो गया? तो this is the effect of temperature and pressure on gases in liquids, solubility of gases in liquid.
Yes sir.
यहां तक कोई डाउट? तो let us go on to now the factor. हमने कहा कि let us have the effect of pressure on solubility. हम एक्चुअली देखना चाह रहे हैं कि प्रेशर बढ़ाने पे कैसे, how pressure and the solubility of gas in liquid is dependent. कि प्रेशर बढ़ाओगे तो कितनी सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी, उसको हम देखना चाह रहे हैं। तो गाइस देखो, solubility of gases in liquids ये किस किस पे डिपेंड करता है? पहली चीज, इट सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज है, it depends on the combination of liquid and gas taken. समझ आ रहा है नहीं आ रहा है? It depends on the nature of gas and the liquid. समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? Solubility of gas in liquid depends on nature of gas and liquid, पहली चीज। एंड दूसरा, it depends on temperature and pressure, है ना? क्लियर है या नहीं बच्चों? Nature of gas and liquid and temperature and pressure, इस पे डिपेंड कर रहा होता है solubility of gas in liquid. Clear है गाइस? टेम्परेचर और प्रेशर का इफेक्ट हम देख चुके हैं। प्रेशर बढ़ाओगे सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी, टेम्परेचर बढ़ाओगे सॉल्युबिलिटी कम होएगी। ठीक है बच्चों, अब कितना डिजॉल्व है, कितना गैस डिजॉल्व है लिक्विड में, उसका निकालने का हमारे पास एक फॉर्मूला है given by Henry's law. Henry's law, Henry's law क्या कहता है? Solubility of gas in liquid is directly proportional to the pressure of gas above liquid. ये चीज समझ आई नहीं आई? ये वही स्टेटमेंट है, प्रेशर बढ़ाओगे तो सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी, ये बोलना चाह रहे हैं। Pressure of gas above liquid ज्यादा है तो ज्यादा गैस डिसॉल्व होगी इन लिक्विड। गाइस ये चीज क्लियर हुई या नहीं हुई बच्चों? ठीक है गाइस, प्रेशर बढ़ाओगे सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी। इंपॉर्टेंट चीज है, हम सॉल्युबिलिटी मेजर कौन सी उसमें करें, तो गाइस सॉल्युबिलिटी मेजर करी जाती है in terms of mole fraction. Solubility of gas in liquid is measured in mole fraction. ठीक है ना गाइस, सॉल्युबिलिटी हम किसमें मेजर कर रहे हैं? In terms of mole fraction, कि जितना ज्यादा प्रेशर होगा उतना ज्यादा मोल फ्रैक्शन ऑफ गैस होगा इन द सॉल्यूशन गाइस। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? तो हमने क्या कहा, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं इसी स्टेटमेंट को, mole fraction of gas in liquid is directly proportional to pressure of gas above liquid. Solubility की जगह हम क्या लिख सकते हैं, mole fraction of gas in liquid is directly proportional to pressure of gas above liquid. ये चीज समझ में आई नहीं आई बच्चों? मतलब P is directly proportional to mole fraction of gas. ये pressure of gas above the solution is directly proportional to mole fraction of gas in solution guys. जितना ज्यादा pressure above the solution gas का, उतना ज्यादा mole fraction of gas in the solution. समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? तो हमने कहा यार कुछ कांस्टेंट लगाओ, तो हमारा फॉर्मूला आ गया P is equal to K H X, where K H is known as Henry's constant. Clear है गाइस? यहां तो कोई डाउट? यहाँ पे P is the pressure of gas above the solution and X is the mole fraction of gas in solution guys, please important है।
तो थोड़ा ऊपर कर दो।
P, P is the pressure of gas above solution and X is the mole fraction of gas in solution. Clear है गाइस? ये चीज समझ आई नहीं आई? अच्छा मुझे एक चीज बताओ, for a given pressure, for a given pressure दो गैसेस दे रखे, दोनों का हमने प्रेशर सेम लिया, ठीक है ना, अबव द सॉल्यूशन, जिसकी के एच वैल्यू ज्यादा होगी उसकी सॉल्युबिलिटी ज्यादा होगी या कम होगी? फॉर सेम प्रेशर जिसकी के एच वैल्यू ज्यादा है उसकी सॉल्युबिलिटी कम है या ज्यादा है? बेटा पी इज कांस्टेंट, मतलब के एच इंटू एक्स की वैल्यू सेम है, जिसका के नहीं प्रेशर हमने दोनों का सेम रखा, से हमने ऐसे मान के चलो कन्वीनियंस के लिए एक हाइड्रोजन लिया एक ऑक्सीजन लिया, ठीक है, तो हम क्या कहेंगे के एच इंटू एक्स की वैल्यू दोनों की सेम है। हमने कहा एक गैस का के एच ज्यादा है, तो मैं पूछना चाह रहा हूँ उसकी सॉल्युबिलिटी इन लिक्विड ज्यादा होगी कम होगी? कम होगी, हाँ या ना? मतलब कैन वी से के, can we से higher is value of K H, higher is value of K H, lower is the solubility of gas, हाँ है ना? Higher is value of K H, lower is solubility of gas, हाँ है ना? ये कैसे आया बेटा? एक ही देखो, दो गैसेस हैं, दोनों का हमें प्रेशर सेम दे रखा है, तो मतलब आइडिया is के एच इंटू एक्स की वैल्यू दोनों की सेम है, दो गैसेस की, जिसकी के एच वैल्यू ज्यादा होगी, जिसका के एच वैल्यू ज्यादा है उसका एक्स कम होना चाहिए। के एच इंटू एक्स का वैल्यू तो दोनों का सेम है ना बेटा, जिस गैस का के एच ज्यादा, मतलब तुम ऐसे देख लो simply X is P by K H, जिसका के एच वैल्यू ज्यादा उसका एक्स कम। तो हम ये कह सकते हैं जिसकी के एच वैल्यू ज्यादा है उसकी सॉल्युबिलिटी क्या होगी बच्चों, कम होगी। एक और चीज guys, K H is function of temperature, K H is function of temperature, K H temperature पे डिपेंड कर रहा होता है। तो मुझे बताओ टेम्परेचर बढ़ाने पे सॉल्युबिलिटी क्या हो रही होती है? अभी हमने पढ़ा था डिक्रीज करती है, मतलब के एच वैल्यू क्या हो रही होगी, इंक्रीज हो रही होगी नहीं हो रही होगी? ये चीज समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? मतलब if temperature is increase then the K H value increases and solubility decreases. ये चीज क्लियर हुई या नहीं हुई गाइस? ओके, तो K H is function of temperature, K H increases with increase in temperature, समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? क्लियर है गाइस? कोई डाउट किसी बच्चे को? ये हमने कैसे कंक्लूड किया हमें बताए, solubility decreases when temperature increases and we लो and we know कि जब के एच बढ़ता है तो तुम्हारी सॉल्युबिलिटी क्या हो रही होती है बच्चों? कम हो रही होती है। तो एक तरीके हम कह सकते हैं टेम्परेचर बढ़ रहा है तो हमारी के एच वैल्यू क्या हो रही है? इंक्रीज हो रही है। क्लियर है गाइस? कोई डाउट किसी बच्चे को यहाँ तक? Fair enough. Hold on guys, just a sec. Idea is, ये जो रिलेशन है इंपॉर्टेंट है जो मैंने भी बताया कि K H increases with increase in temperature. अच्छा एक और चीज बच्चों, नॉर्मली मुझे बताओ एच टू और से ओ टू लिया, इनमें से ज्यादा सॉल्यूबल कौन सा होगा पानी के अंदर? हम कहेंगे जो आपस में, ट्राई टू अंडरस्टैंड, एक तरीके से ऐसे मान के चलो जिसमें इंटरेक्शन हो रही है वाटर के साथ ज्यादा, वो ज्यादा सॉल्यूबल। अब जैसे हम कहते हैं कि गैस की attraction with other gas molecules, हम कौन से फोर्सेस को देख रहे होते हैं? London force. मतलब अगर गैस आपस में अट्रैक्ट कर रही है तो वो वाटर को भी अट्रैक्ट कर रही होगी, right? If it is form, मतलब it is, it is the attractive forces between gas molecules are more than the attractive forces between gas molecules and water molecules are also more. समझ आ रहे नहीं आ रहे बच्चों? तो मुझे बताओ वैन डर वाल फोर्सेस तुम्हारे एच टू में ज्यादा होते हैं, ओ टू में ज्यादा होते हैं? गाइस जो वैन डर वाल फोर्सेस हैं हमारे London forces to be exact, इस केस में हम लंदन फोर्सेस की बात करें, they depend on size of molecule. O two का तुम्हारा के एच वैल्यू क्या होगी बच्चों? कम होगी ज्यादा होगी? O two is more soluble guys, इतना समझ आ रहा है नहीं आ रहा है? ओ, उसकी K H value is gonna be less, H two की K H value is very high. समझ आ रहा है नहीं आ रहा बच्चों? क्योंकि उसकी सॉल्युबिलिटी कम है। सॉल्युबिलिटी कम क्यों है? हमने देख लिया साइज छोटा है तो उसकी कोई खास अट्रैक्शन नहीं है। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? गुड, राइट, ये हमारा हो गया। यहाँ तो कोई डाउट? इसको मैं मिटा देता हूँ। क्लियर हो गई ये चीज कि के एच हमारा जितनी बड़ी गैस होती है, इसे एसओ टू देखोगे तो उसकी K H value is very less, ठीक है ना बच्चों? It will be very much soluble in water. Soluble है तो उसकी के एच वैल्यू कम है, कम सॉल्यूबल है के एच वैल्यू ज्यादा है, ठीक है ना गाइस? ये हम किसमें देख रहे हैं? वाटर के अंदर। We are looking for solubility of gases in water for the time being, we are looking at that. अच्छा एक चीज बताओ बच्चों, हमने अभी देखा कि टेम्परेचर बढ़ाने पे सॉल्युबिलिटी कम हो रही होती है। That is one of the reason कि जो हमारी जो एक्वेटिक लाइफ है वो तुम्हारी ज्यादा आसानी से रह पाती है in cold water. Cold water में solubility of gases is more.
टेम्परेचर कम है, टेम्परेचर कम है, सॉल्युबिलिटी ज्यादा है, gases are more gases are dissolve in cold water. तो एक्वेटिक लाइफ तो हमारा डिसॉल्व वाटर, डिसॉल्व ऑक्सीजन पे डिपेंड कर रही है। तो aquatic life is better, it better flourishes in cold water rather than hot water guys. Clear है यहाँ तक? ओके डन, हो गया, कर लिया नोट। अब एक क्वेश्चन दे रहा हूँ मैं, I am giving you a question guys. बच्चों हमें दे रखा है के एच दे रखा है Henry's law constant for solubility of N2 in water, हमें दे रखा है as ten raise power five, okay, ten raise power five atmosphere. Mole fraction of N2 in air दे रखा है, in air mole fraction of N2 दे रखा है कितना, 0.8। हमें पूछा गया है what are the moles of N2 dissolved in 10 moles of water at temperature 298 Kelvin and pressure 5 atm. Guys question समझो, हमें के एच वैल्यू दे रखी है किसकी, नाइट्रोजन की, नाइट्रोजन प्रेजेंट इन एयर, ठीक है ना। ये जो के एच वैल्यू है this is for solubility of nitrogen in water guys. समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों, यहाँ तक क्लियर है? जो के एच है that is a constant, it depends on the gas and जो हमारा के एच है वो किस पे डिपेंड कर रहा है, it depends on the nature of gas and liquid and also on temperature, ठीक है guys. It depends on gas taken, liquid taken and temperature. K H इन तीनों चीजों पे डिपेंड कर रही है। टेम्परेचर का हमें पता है how it is dependent. ये जो हमें के एच वैल्यू दे रखी है ये हमें टेम्परेचर 298 पे ही दे रखी है, सेम टेम्परेचर पे ही के एच की वैल्यू दे रखी है। अब गाइस हमें पूछा गया है how many moles of N two are dissolve in water. P equal to K H X लगेगा, इतना तो दिख रहा है। अब गाइस अंडरस्टैंड करने की चीज ये है, P equal to K H X में जो हमारा पी है that is pressure of nitrogen above the solution and mole fraction of nitrogen in solution is X. क्या हमें प्रेशर ऑफ नाइट्रोजन दे रखा है या प्रेशर ऑफ एयर दे रखा है अबव the liquid? Question में जो 5 एटमॉस्फेयर दे रखा है ये क्या दे रखा है हमें? Are we given the pressure of nitrogen और are we given the total pressure of air above the solution?
सर टोटल प्रेशर दिया हुआ है।
टोटल प्रेशर दे रखा है। लैंग्वेज को अगर ध्यान से पढ़ोगे you are going to realise they have not given you pressure of nitrogen, they have given you total pressure. हमें निकालनी है सॉल्युबिलिटी ऑफ नाइट्रोजन, तो हम प्रेशर ऑफ नाइट्रोजन ही तो देखेंगे ना अबाउट द सॉल्यूशन कितना होगा, कैसे निकालोगे? टोटल प्रेशर में से अगर तुम्हें पार्शियल प्रेशर निकालना है किसी गैस का, what do you do? Pressure total into mole fraction करते हो, जो हमारा क्या था, Dalton's law of partial pressure. P of A is P total into X A, where X is the mole fraction of that gas in the mixture of air. जो भी एयर है उसमें उस गैस की जो मोल फ्रैक्शन है वो दे रखी होगी। तो मैं सीधा एक्सप्रेशन लिखता हूं फाइव इंटू जीरो पॉइंट एट। क्या ये हमें प्रेशर ऑफ नाइट्रोजन दे रहा है?
Yes sir.
Total pressure into mole fraction of nitrogen in air is giving us pressure, actual pressure of nitrogen in air. Now this will be equal to KH, which is 10 raised to the power 5, into mole fraction. Mole fraction को क्या लिख सकता हूं मैं? Moles of nitrogen in, ये कौन से moles of nitrogen है? In water, by moles of nitrogen plus moles of water, जो कि हमें ऑलरेडी दे रखे हैं 10 गाइस। हाँ या ना बताओ गाइस, ये चीज क्लियर हुई या नहीं हुई? बोलो, क्लियर हो गया? अब इस वैल्यू को देखो, ये जो वैल्यू निकल के आ रही है कितनी निकल के आ रही है? N of N two by N of N two plus ten, ये कितना आ रहा है हमारा? It is coming out four into ten raise power minus five, है ना? डू यू रियलाइज ये वैल्यू इतनी छोटी है कि हम मान के चल सकते हैं ये वैल्यू बहुत छोटी रही होगी, इतनी छोटी रही होगी कि हम moles of gas in water can be ignored as compare to moles of water. मतलब मैं यहाँ पे इसको इग्नोर कर दूं इसे, इतनी छोटी वैल्यू है, इतने कम मोल्स ऑफ नाइट्रोजन डिसॉल्व हुए वाटर के अंदर कि जब हमें टोटल मोल्स लिख लें it can simply be ignored and compare, मतलब उसको लिखा ले जा सकता है moles of nitrogen by moles of water. उसमें moles of water plus nitrogen can be equated to moles of water only. हाँ है ना, क्योंकि ये वैल्यू बहुत छोटी आ रही है। अगर बड़ी आ रही होती we would have to solve the equation. बड़ी नहीं आ रही, ये वैल्यू बहुत छोटी है, तो we can simply say moles of nitrogen कितने आएंगे? Four into ten raise power minus four. That is your answer guys, question is over. इतना मोल नाइट्रोजन है in ten moles water guys. That is what was asked in the question कि what are the moles of nitrogen dissolved in ten moles of water. तो ये जो अप्रोक्सीमेशन है ये ज्यादातर केसेस में होगी, क्योंकि सॉल्युबिलिटी क्या होती है, काफी कम होती है गैसेस की इन लिक्विड। के एच वैल्यू ज्यादा है तो ये हमारी अप्रोक्सीमेशन अपने आप चल जाती है। क्लियर है गाइस? हाँ बेटा कर लो नो।
ये हमें pressure of nitrogen above the solution दे रहा है। बाई चांस क्वेश्चन में हमें ऑक्सीजन भी दे रखा होता कि 0.8 मोल फ्रैक्शन ऑफ नाइट्रोजन है, 0.2 मोल फ्रैक्शन ऑफ ऑक्सीजन है, ठीक है ना। मतलब टोटल हमारा नाइट्रोजन और ऑक्सीजन ही प्रेजेंट है ऐसे एयर के अंदर। के एच वैल्यू ऑक्सीजन की भी दे रखी होगी, समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? के एच वैल्यू किसकी दे रखी होगी? ऑक्सीजन की भी दे रखी होगी। तो हम क्या करेंगे, five into zero point two will be K H of oxygen, bracket में क्या आएगा, moles of oxygen divided by total moles which is nitrogen plus oxygen plus water which is 10। और वहाँ पे हम नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के डिनोमिनेटर में हटा देंगे क्योंकि वो वैल्यू बहुत छोटी है। समझ आया नहीं आया? अगर हमारे पास नाइट्रोजन क्या तो हमें नाइट्रोजन का ही पूछा गया था इसलिए हमने इसका सॉल्व किया। बाई चांस अदर गैसेस का भी होता, से हमारा यहाँ पे ये एच ऑफ ऑक्सीजन भी दे रखा है और हमें मोल फ्रैक्शन ऑफ ऑक्सीजन से हमें 0.2 ही दे रखा है, 0.8 ये, 0.2 ये, तो ये समझ में आया जो मैंने एक्सप्रेशन बोला है तुम्हें। We would have said 5 into 0.2, this is pressure of oxygen is equal to Kh of oxygen जो भी है into mole fraction of oxygen by mole fraction of oxygen plus nitrogen plus water, जिसमें ये दोनों इग्नोर हो जाएँगे, मोल्स ऑफ वाटर हम ले लेंगे। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है? Mole of nitrogen by mole of nitrogen plus oxygen plus water, और उसमें नाइट्रोजन और ऑक्सीजन को हम क्या कर देंगे, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन को will ignore. ये चीज क्लियर हुई या नहीं हुई गाइस? हेनरीज लॉ पे अगर क्वेश्चन आएगा, न्यूमेरिकल बनेगा तो ऐसा ही बनेगा।
सर वो जो आपने बताया वो पी था
That was for a particular gas और उसी की मोल फ्रैक्शन इन सॉल्यूशन। कोई और डाउट है?
तो आपने बताया वो अबव the nine
वो हम नाइट्रोजन मतलब नहीं समझ आया।
नहीं, आपने जैसे कि अभी फाइव इंटू जीरो पॉइंट एट करा।
हाँ ऐसे समझो, मैं इसको समझाता हूँ, रुको। हम कह रहे हैं यहाँ पे सपोजिंग हमारे पास O2 और N2 दोनों है, प्रेशर ऑफ प्रेशर हमें टोटल दे रखा है, O2 दे रखा है 0.2, N2 दे रखा है 0.8, ठीक है। और हमें पूछा गया है के एच वैल्यू भी दे रखी है दोनों की, N2 की भी दे रखी है, O2 की भी दे रखी है। पूछा गया है what are the moles of O2 dissolve, what are the moles of N2 dissolve. तो हम क्या करेंगे, P total into 0.8, ये N2 के लिए आ गया, K H of N2, moles of N2 dissolved, these are the moles of N2 dissolved in water, moles of N2 plus mole of O2 plus moles of water, ये दोनों हट जाएँगे, निकाल लोगे मोल्स ऑफ N2। और सिमिलरली तुम्हारे पास pressure total into 0.2 will be K H of O2 into moles of O two by N two plus O two plus water. अब समझ आ गया बेटा? और यहाँ पे ये और ये इग्नोर हो जाएगा, निकल जाएँगे दोनों के mole. That is what I meant. जो मैं हवा में बोल रहा था वो ये चीज बोल रहा था, ठीक है गाइस। हेनरीज लॉ पे न्यूमेरिकल बनेगा तो ये बनेगा। फाइन, गुड। अब आते हैं vapour pressure. Let us go on to vapour pressure of solution. Guys, vapour pressure of solution क्या होता है? गाइस, एक तो हम सॉल्यूशन नहीं लेते, पहले let us talk about pure liquid. Pure liquid का वेपर प्रेशर कैसे निकल के आता है वो देखो। सॉल्यूशन के बजाय let us talk about pure liquid first. Pure liquid में क्या है, तुमने एक लिक्विड लिया, उसके ऊपर अभी कुछ प्रेजेंट नहीं है और तुमने उसे बीकर मतलब एक कंटेनर में क्लोज करके रख दिया, ठीक है, उस लिक्विड को। होगा क्या, molecules will go into vapour phase, some of the molecules will go into vapour phase, ठीक है ना गाइस। लिक्विड के मॉलिक्यूल्स वेपर फेज में गए। एक ऑलमोस्ट तुम्हारा इनिशियली ये रेट ज्यादा है, फिर धीरे धीरे कम होगा, and at one point of time equilibrium will be attained. The rate of molecules going from liquid to vapor will be same as the rate of molecules from vapor going to liquid. And equilibrium is going to be established between the vapor phase and the gas phase. उस वक्त pressure of liquid above the liquid solution, मतलब लिक्विड के ऊपर जो प्रेशर होगा गैस का, कौन सी गैस का, इसी मॉलिक्यूल से जो गैस बन रही है, लिक्विड का जो वेपर है उसका जो प्रेशर होता है उसे बोलते हैं वेपर प्रेशर का। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है? एच टू ओ तुमने लिया, उसको बंद कर दिया, तुम रियलाइज करोगे कुछ molecules will go into vapour phase, equilibrium establish हो जाएगा। इक्विलिब्रियम के टाइम पे जो तुम्हारा प्रेशर है वाटर वेपर का above the water, that is vapour pressure बच्चों। उस वक्त जो प्रेशर एक्सर्ट कर रहे हैं हमारे वेपर्स, उनको हम क्या बोलते हैं, वेपर प्रेशर बच्चों। ठीक है गाइस, क्लियर है यहाँ तक? मैं इसको बना देता हूँ। ये हमारा ये बन गया, ये प्योर लिक्विड है। इनिशियली हमने क्या लिया, सिर्फ लिक्विड लिया। लिक्विड में क्या होगा, तुम्हारा equilibrium will be established, equilibrium is established between vapour and liquid phase, vapour and liquid phase. Pressure exerted by vapors in such state, state being equilibrium state, कैसे लिखते हैं, in such state of equilibrium is known as vapor pressure. It is known as vapor pressure. Clear है गाइस? समझ में आ गया नहीं आ गया बच्चों? अब ये था प्योर लिक्विड का। What will happen if you add a solute to the solvent? ठीक है ना गाइस, हमारे पास सॉल्यूशन बन गया। If solute B is added to solvent A, if solute B is added to solvent A, ठीक है ना गाइस, तो उसमें क्या होगा? पहली चीज, इसको हम दो में ब्रेक करेंगे। क्या सॉल्यूट भी वेपर्स में जा सकता है? हम क्या निकालना चाह रहे हैं? वेपर प्रेशर निकालना चाह रहे हैं, ठीक है ना गाइस। अगर हमारा सॉल्यूट भी वेपर्स में जा सकता है, सॉल्यूट इज वॉलेटाइल, वॉलेटाइल का मतलब समझ गए, it can go into vapour phase. और दूसरा, if solute is non volatile, solute is non volatile, ये दो केसेस में हम उसे ब्रेक करते हैं, ठीक है गाइस। तो सबसे पहले आते हैं इफ सॉल्यूट इज वॉलेटाइल, पहले वाला आते हैं सॉल्यूट इज वॉलेटाइल। तो गाइस देखो, सॉल्यूट वॉलेटाइल होगा तो क्या होगा? ये हमारे पास कंटेनर है, कंटेनर में अब हमारे पास ना केवल सॉल्वेंट ए है, हमारे पास सॉल्यूट बी भी है, दोनों है। तो गाइस दोनों ही वेपर फेज में जाएँगे, ठीक है ना गाइस। हम मान के चल रहे हैं इनिशियली कोई प्रेशर नहीं था इसके ऊपर, जब इक्विलिब्रियम एस्टेब्लिश हुआ तो ए और बी के कुछ molecules went into vapour phase and they are the ones who are exerting the pressure. मतलब इनिशियली हम ये कोई नहीं मान के चले कि कोई gas was already present above the liquid. जो भी हमारे मॉलिक्यूल्स हैं अब वेपर फेज में वो ए और बी के ही होंगे, ठीक है guys. So can we write down in this case pressure total will be pressure due to A plus pressure due to B. A और बी के मॉलिक्यूल्स जो कि हमारे किसमें गए हैं, वेपर फेज में बच्चों। हाँ या ना, ये चीज समझ में आई नहीं आई, बताओ गाइस। दोनों ही प्रेजेंट है। This is your, this P total is your vapour pressure of solution. This is vapour pressure of solution guys, ठीक है ना बच्चों। This is the vapour pressure of solution. हाँ बेटा, ये नोट इट डाउन। अब आते हैं, थोड़ा और ऊपर करना है, ओके। अब हम देखना चाहेंगे कि what is the pressure of A and B above the solution? We need a formula that will give us the pressure of A and B above the solution. Guys, एक चीज समझ में आ रही है या नहीं आ रही है? अगर प्योर ए लेते हम, प्योर सॉल्वेंट लेते, उसका कोई वेपर प्रेशर होता। प्योर ए अगर हमने लिया होता तो उसका कुछ वेपर प्रेशर होता अबव द लिक्विड, उसको हम बोलते हैं पी नॉट ए। अगर हम प्योर सॉल्यूट लेते और उसको इक्विलिब्रियम तक अटेन होने देते तो there would have been some pressure above pure B liquid, है ना, which would have been P naught B. P naught A और पी नॉट बी क्या बता रहे होते हैं? Vapour pressure of pure solute and pure solvent. कि अगर सिर्फ सॉल्वेंट ही पड़ा होता, सिर्फ ए ही पड़ा होता, तो उस वक्त जो वेपर प्रेशर होता above the liquid that would have been P naught A. Pure B होता और उसके ऊपर जो वेपर प्रेशर बनता that would have been P naught B. Clear है गाइस? पी नॉट ए और पी नॉट बी समझ में आ गया, राइट। अब यहाँ पे जो पी ए और पी बी है that is not P naught A and P naught B. What you have to understand is ये पी नॉट ए और पी नॉट बी नहीं होगा, क्योंकि ये जो पी ए और पी बी है that will P A will be less than P naught A, P B will be less than P naught B. Try to understand, जो हमारा ऊपर जो लिक्विड है उसमें ए के भी मॉलिक्यूल्स है, सरफेस पे बी के भी है, हाँ है ना। लेट अस से ये जो हमारा फील्ड है ये ए है, जो एम्प्टी है वो बी है। यार ए को पूरा स्कोप नहीं मिल रहा ऊपर जाने का क्योंकि कुछ बी भी सरफेस को ऑक्यूपाई कर रहा है, तो we can easily say pressure of A will be less than P naught A. Similarly B को भी पूरा स्कोप नहीं मिल रहा ऊपर जाने का, तो pressure of B is going to be less than P naught B. होगा क्या उसके लिए? We have got Raoult's law, तो let us discuss that. Raoult's law कहता है partial vapour pressure of each volatile component, each volatile component in solution is directly proportional to its mole fraction. Guys, इसको मैं स्टेटमेंट को थोड़ा और लिखता हूं, इन सॉल्यूशन। हम क्या कहना चाह रहे हैं उसे समझो। हम कहना चाह रहे हैं जितनी अमाउंट एक ही है इन सॉल्यूशन, जितनी अमाउंट, जितनी मोल फ्रैक्शन एक ही है इन सॉल्यूशन, उसी के प्रोपोर्शनल तुम्हारा प्रेशर होगा अबव सॉल्यूशन। क्लियर है गाइस? जितना तुम्हारा मोल फ्रैक्शन एक आए इन सॉल्यूशन, उसी के प्रोपोर्शनल तुम्हारा प्रेशर होगा अबव सॉल्यूशन ए का। क्लियर है? एक ही अमाउंट सॉल्यूशन में ज्यादा है तो उतना ही प्रोपोर्शनल तुम्हारा प्रेशर होगा ए का above the solution. A molecule जो कि वेपर फेज में अबव द सॉल्यूशन है, उनका pressure is dependent on the mole fraction of A in solution. ये इन और अबव सॉल्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट है। हम pressure of A above solution को कनेक्ट कर रहे हैं with mole fraction of A in solution. Clear है गाइस? कोई डाउट यहां तक कि जो वोलेटाइल कंपोनेंट हमें दे रखे हैं सॉल्यूशन के अंदर, कौन से ए और बी, उनका जो प्रेशर बनेगा, वेपर प्रेशर बनेगा, partial vapour pressure, that is proportional to their mole fraction in solution. Clear है गाइस? कोई डाउट यहां तक? तो हम क्या लिख सकते हैं? P A is directly proportional to X A and P B is directly proportional to X B. ये एक्स ए और एक्स बी है क्या, बताना जरा। मोल फ्रैक्शन किसमें है? In solution, and that is the relation that you have got. आना भी चाहिए ये फॉर्मूला। क्यों आना चाहिए? क्योंकि हम कहेंगे अगर प्योर सॉल्यूट होता तो प्रेशर क्या आता? प्योर सॉल्यूट होता तो प्रेशर हमारा पी नॉट भी आता नहीं आता? एक्स बी को वन डालो, पी नॉट भी तो आ रहा है। एक्स बी वन मतलब सिर्फ सॉल्यूट प्रेजेंट है, एक्स ए वन का मतलब सिर्फ सॉल्वेंट प्रेजेंट है। तो प्रेशर हमारा पी नॉट बी और पी नॉट ए ही तो आना चाहिए उस केस में। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? क्लियर हुई ये चीज या नहीं हुई? अगर हमारा only solute is present then pressure should be P naught B, pure solvent is present pressure should be P naught A, वही आ रहा है। क्लियर हो गई ये चीज नहीं हो गई गाइस? राइट। और ये पी नॉट ए और पी नॉट बी क्या है हमारे? These are vapour pressure of pure solvent and solute. यहां तक कोई भी डाउट है तो बताओ बच्चों, बोलो गाइस। अब हमारा जो पी टोटल था वो क्या था? P A plus P B. Can I write this down as P naught A X A plus P naught B X B? हाँ या ना? ये बताओ बच्चों जो मैंने अभी बोला है।
बोलो गाइस, ये हमारा रिलेशन निकल के आ रहा है। और हमें एक चीज और पता है, अगर एक सॉल्यूट एक सॉल्वेंट है तो हमारा X A plus X B क्या आएगा, वन, है ना बच्चों। So it can be written as simply, this is something you must remember. Okay, clear है बच्चों, कोई डाउट यहाँ तक? Fair enough. अब ये तो हमारा हो गया। इस पे जरा इसका कर्व देखते हैं। Let us have a look at the curve. ये बच्चे ऐसे कैसे आ रहे हैं अपने आप, किसी भी टाइम पे आ रहे हैं, किसी भी टाइम पे जा रहे हैं, पता ही नहीं क्या कर। कौन बच्चा है? ओके, पता चल गया। स्टार्ट करते हैं गाइस। हम प्रेशर टोटल निकालने की कोशिश कर रहे हैं। Pressure total that is due to solute and solvent, ठीक है ना। ये मान के चलो तुम X A equal to one है, ये X B equal to one है। ये एक्स इक्वल टू वन का मतलब क्या हो गया बच्चों? प्योर सॉल्वेंट। ये हो गया pure solute. Pressure of A हमारा क्या था? प्रेशर ड्यू टू ए क्या था? P not A X A. ये प्रेशर ऑफ ए का कर्व है। ये मैं मान के चलता हूँ this is pressure of B का कर्व। तुम रियलाइज करोगे ऐसे ही कर्व जाना चाहिए। कैसे, वो मैं अभी बताता हूँ। Just a sec, let me first erase this part, hold on, पूरा ना मिट जाए। This is P A, this is P B. भाई पी ए हमारा क्या था? P not A X A, हाँ है ना। जहाँ पे एक्स बी वन है इसका मतलब क्या हो गया बच्चों? X A zero. X B one का मतलब क्या है? एक्स ए जीरो, और ये हो गया एक्स बी जीरो। हम कहेंगे प्रेशर ऑफ ए क्या होता था? P not A X A. ये value must be P naught A, this value must be P naught A. ये दिख रहा है नहीं दिख रहा है बच्चों? अगर प्योर सॉल्वेंट है तो pressure is P naught A. अगर हमारे पास प्योर सॉल्यूट है तो pressure is P naught B. Fine. अगर हमारे पास सॉल्यूट सिर्फ हम प्रेशर ऑफ सॉल्वेंट देखना चाह रहे हैं तो उसका कर्व ये बनेगा नहीं बनेगा बच्चों? We are not considering for the timing pressure of solute, pressure of solvent हम देखना चाह रहे हैं। हमें प्रेशर ऑफ सॉल्वेंट निकालना है, से, से हमें निकालना है जब X A is zero point eight, तो हम कहेंगे दिस प्रेशर, दिस प्रेशर, ये value is the pressure of A.
जब हमारा मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट कितना है? 0.8। हमें पूछा गया सॉल्वेंट का कितना वेपर प्रेशर होगा जब सॉल्वेंट की अमाउंट से या उस कंपोनेंट की अमाउंट 0.2 है, मोल फ्रैक्शन 0.2 है, उस वक्त what is the pressure by A कितना आएगा बच्चों हमारा? तुम एक काम करो, यहाँ पे इस बार 0.2 देखो, एक्स इज 0.2, तो what is the pressure contributed by A, it is this much guys. समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? मतलब do you realise कि ये जो मैंने अभी कर्व बनाया कौन से वाला, let me mark this with a pen, different colour pen, ये, ये हमें प्रेशर ऑफ कंपोनेंट ए बता रहा है at different mole fraction of A. Pressure contributed by A at different mole fraction of A in solution. Similarly ये जो हमारी लाइन है, this is telling us the pressure contributed by component B at different mole fraction of B in solution guys. समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? ऑनलाइन वाले बच्चों ये बताओ ये चीज समझ में आई नहीं आई?
Yes sir.
Right. And what will be the total vapour pressure? This is P total guys. ये हमारा क्या है? P total, which is P A plus P B. Clear है बच्चों? कर्व देखोगे तो यही हमारा कर्व निकल के आएगा। अगर से हमें इस मोल फ्रैक्शन पे of A and B pressure total निकालना है, it is this plus this which will give us the value this. समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? क्लियर हो गई ये चीज? सपोजिंग ये मोल फ्रैक्शन पे हमें टोटल प्रेशर निकालना है, it is going to be this plus this which will give us the value this guys. समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? Is this P total is nothing but PA plus PB. कोई हमें पूछता है क्वेश्चन में कि इस कर्व में assuming this to be the x axis, ये ओरिजिन मान लो, and let this be the x axis, what is the slope of this line? Question समझ आया गाइस? हमें ये ओरिजिन दे रखा है, this point is origin. मैं इसको डिफरेंट पेन से मार्क करता हूँ। ये हमारा ओरिजिन है, ये एक्स है। हमें पूछा गया है पी टी में what is the slope of P T, तो हम क्या कहेंगे, देखते जाओ। Can we से उसमें पी टी क्या था हमारा, P naught A X A plus P naught B X B. ये एक्स एक्सिस में ये ओरिजिन है, राइट? तो हम क्या इसको ऐसे लिख सकते हैं या नहीं? ध्यान से देखो बच्चों, पी not A x ए को क्या लिख दिया मैंने, one minus X B plus P naught B X B.
ये क्या बन गया हमारा, एक बार देखते आओ। P naught A plus P naught B minus P naught A X B. Clear है गाइस? अब इसमें मान के चलो ये जो पी टोटल है ये हमारा क्या है, वाई, ये हमारा क्या हो गया, वाई इंटरसेप्ट, जो कि तुम्हें दिख रही है यहाँ पे पी नॉट ए है। ये हमारा आ गई स्लोप, और ये एक्स बी हमारा क्या हो गया, ये एक तरीके से हमारा हो गया एक्स। क्लियर और not guys? समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? गाइस ये हमारा पी नॉट ए है, ये इस लाइन की स्लोप निकाल, मतलब इक्वेशन लिख दी हमने एक तरीके से। क्लियर और not guys? ये चीज समझ में आई नहीं आई?
Yes sir.
कितने बच्चों को इस इक्वेशन में कोई डाउट है? किसी को कोई डाउट है इस इक्वेशन में? ये हमारी इक्वेशन हो गई जो कि मेरे ख्याल से अब तुम्हें समझ में आ गई होगी, ठीक है, गुड। अब गाइस ये जो हमारा प्रेशर टोटल निकल के आया, that was P naught A plus P, P naught A X A plus P naught B X B, right? ये हमारा टोटल वेपर प्रेशर बता रहा है above the solution, provided originally कुछ और प्रेजेंट नहीं था। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? कोई डाउट यहाँ तक? अब हमें पूछा गया है, क्वेश्चन में पूछा गया है यार ये तो हमें मोल फ्रैक्शन, क्वेश्चन में क्या दे रखा होगा, will be given the mole fraction of solute and solvent in solution. एक तो पूछा जाएगा क्वेश्चन में टोटल प्रेशर जो हम निकाल लेंगे फॉर्मूले से, ठीक है ना गाइस। एक की मोल फ्रैक्शन दे रखी है, दूसरे की पता लगा लोगे क्योंकि हमें पता है एक सॉल्यूट है एक सॉल्वेंट है। हमें पी नॉट ए दे रखा होगा, पी नॉट बी दे रखा होगा, एक ही मोल फ्रैक्शन दे रखी होगी, we can find out the total pressure. अब हमें पूछा गया है जो वेपर फेज है उसमें क्या mole fraction of A and B है। Try to understand that is not X A and X B, this is the mole fraction in liquid phase. हमें पूछा गया है what is the mole fraction of A and B in vapour phase. Guys question clear हो रहा है? क्या पूछा गया है हमें? We are asked the mole fraction of A and B in vapour phase. उनको हम एक्स ए एक्स बी नहीं लिखते, उनको हम लिखते हैं Y A and Y B. उसका तरीका क्या है गाइस? तुम्हें डाल्टन्स लॉ याद है? Total pressure into mole fraction is pressure of that component. Can we say over here, मैं एक बार इसको लिख देता हूं, mole fraction of A and B in vapour phase.
Y A क्या होगा? Can we say it is going to be pressure of A by P total? And similarly, mole fraction of B in vapor phase is going to be pressure of B by P total. ये चीज समझ में आई नहीं आई गाइस? आ गई है तो बेटर है। ये हमने डाल्टन लॉ लगाया है। P A is P total into Y A, P B is P total into Y B. Clear हो गई ये चीज या नहीं हो गई बच्चों, ये बताओ मुझे गाइस, बताओ। This is mole fraction of A and B in vapour phase. ये जो हमारा फॉर्मूला निकल के आया है ये डाल्टन लॉ से निकल के आया है और हमने कोई नई चीज नहीं करी है इसके अंदर। गाइस बताओ हाँ या ना, समझ में आया नहीं आया?
हाँ
Okay, right. Now a note to remember. Solutions which obey Raoult's law at all compositions of solute and solvent, of solute in solvent are ideal solution. जो राउल्ट्स लॉ हमेशा फॉलो कर रहे होते हैं at all concentration, at all percentage of solute and solvent, अगर राउल्ट्स लॉ फॉलो हो रहा है तो उन सॉल्यूशन को हम क्या बोलते हैं? Ideal solution. Raoult's law अगर वैलिड है, P A is P naught A X and P B is P naught B X B at all composition of A and B, then we say the solution is a ideal solution. Clear है बच्चों? एक क्वेश्चन करें जो अभी हमने फॉर्मूले पढ़े हैं उसके बेसिस पे। हमें vapour pressure of pure ether, pure ether दे रखा है हमें कितना, 646 N M M, sorry M M, and vapour pressure of pure acetone हमें दे रखा है एज 283 एम एम। हमें ये भी दे रखा है कि mole fraction of ether in solution, in solution is 0.5. Find mole fraction of, find mole fraction of ether and acetone in vapor phase.
Clear है गाइस? बच्चों कैसे करेंगे? हमें मोल फ्रैक्शन दे रखी है ईथर की इन सॉल्यूशन, इन सॉल्यूशन 0.5 है, तो एसीटोन की कितनी होगी? 0.5 अगेन, है ना? So can I say pressure total is going to be 646 into 0.5। ये हमने मोल फ्रैक्शन किसकी ली है? ईथर की, प्लस 283 इंटू 0.5, ये मोल फ्रैक्शन किसकी है? एसीटोन की। ये टोटल प्रेशर आ गया। एंड वाई ऑफ ईथर कितना आएगा? Mole fraction of ether, that is going to be pressure of ether by pressure total. समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? This was basically your PA, this was basically your PB. मैं एक काम करता हूँ, मैं स्टेटमेंट ही लिख देता हूँ। It is going to be 646 into 0.5 by P total. हाँ या ना बच्चों? क्योंकि this was the pressure of ether and this whole expression is pressure total. Clear है गाइस? बताओ समझ आया या नहीं आया? एंड वाई ऑफ एसीटोन तुम ऐसे भी लिख सकते हो this by this, या फिर हमें बताए मोल फ्रैक्शन का सम तो वन आना है, तो इतनी मेहनत क्यों करी जाए? 1 minus Y of ether is Y of acetone. Clear और not guys? ये चीज समझ में आई नहीं आई? अदरवाइज मैं इसको एक्सप्रेशन की फॉर्म में तो यही लिखता हूँ। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? क्लियर और not guys? Nice. By chance question के अंदर तुम्हें एक गैस भी दे रखी होती है अबाउट द सॉल्यूशन, और हमें कह रखा है कि उस गैस की सॉल्युबिलिटी इन सॉल्यूशन इग्नोर कर दो, कि वो गैस तो लिक्विड में भी पा-, पाएगी, it must be, uh, dissolve to some amount in the liquid, हमें कहा है वो इग्नोर कर दो। तुम्हारा एक्सप्रेशन क्या बनेगा? हम कहेंगे P total will be this plus this plus pressure of gas, that external gas जो हमें अलग से दे रखी थी अबाउट द सॉल्यूशन। और ये जो वाई ऑफ ईथर है that is going to be this by total. समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? गाइस ये चीज क्लियर हुई या नहीं हुई? ऑनलाइन वाले बच्चों से पूछ रहा हूँ गाइस,
हाँ सर।
हो गया clear? Good. So this is how you will get the answer. ये अभी हमने जो देखा ये किसके लिए देखा? ये सारी मेहनत हमने कब करी? जब हमारा दोनों वर वॉलेटाइल। हाँ है ना, कहीं मैंने लिखा भी था यहाँ पे, व्हेन सॉल्वेंट तो वॉलेटाइल हम मान के ही चल रहे हैं, ठीक है ना। Solvent is always volatile, solute might be volatile, solute might be non volatile. तो अब मैं ले रहा हूँ सॉल्यूट इज नॉन वॉलेटाइल।
Solute is non volatile. तुम रियलाइज करोगे ये बड़ा आसान हो गया। क्यों? सॉल्यूट अगर नॉन वोलेटाइल है तो तुम्हारे पास सॉल्यूट तो वेपर फेज में गया नहीं, सॉल्वेंट ही जाएगा। प्रेशर टोटल जो हमारा था it was P A plus P B, right? हम कहेंगे भाई बी को तो भूल ही जाओ। ऐसा नहीं है कि हमारा बी प्रेजेंट नहीं है सॉल्यूशन में, बी प्रेजेंट है लेकिन it is not contributing to vapour pressure. हाँ या ना बच्चों, क्लियर है गाइस? मतलब P B equal to P naught B X B में what you have to understand is एक तरीके P naught B is zero. Getting the idea? Mole fraction there is some amount of solute present, लेकिन हमारा it is not exerting any, उसका जो पी नॉट बी है वो जीरो है। क्लियर है गाइस? तो हमारा जो प्रेशर टोटल आएगा that is going to be simply P naught A X A. यहां तक कोई डाउट? बोलो गाइस। बेटा सॉल्यूट नॉन वोलेटाइल है तो वेपर फेज में गया ही नहीं, तो pressure due to that component B that, uh, जो तुम्हारा सॉल्यूट है that will be zero. समझ आ गया नहीं आ गया बच्चों? गाइस जब सॉल्यूट नॉन वोलेटाइल होता है उसके लिए हमारे कुछ और फॉर्मूले भी बनते हैं, तो सुनते जाओ हम क्या करने वाले हैं। We are going to make a formula जो कि इंपॉर्टेंट है। यहां तक समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? क्लियर है guys? P total is P naught A X A, हाँ है ना? इसको मैं लिख सकता हूँ P total is P naught A one minus X B, right guys? अब one minus X B is P T by P naught A and X B is simply P naught A minus P T by P naught A. ये समझ में आया नहीं आया जो मैंने अभी एक्सप्रेशन लिखा है? कोई डाउट यहां तक किसी भी बच्चे को? ये क्या बता रहा है? Mole fraction of solute, non volatile solute in solution, that is equal to delta P by P naught A. इसको समझो गाइस हम क्या कहना चाह रहे हैं। हमने कहा प्योर सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर हमें दे रखा है, इससे हमें दे रखा है 760 एम एम एग्जाम्पल के तौर पे, ठीक है। तुमने सॉल्यूट डाला, सॉल्यूट डालने के बाद जो तुम्हारा प्रेशर बचा वो कितना बचा? 700 एम एम। कम ही बचेगा इतना हमें पता है। क्यों? सॉल्यूट ने सरफेस को तो ऑक्यूपाई कर लिया थोड़ा, खुद वेपर में जा नहीं रहा, ए को जाने दे नहीं रहा प्रॉपरली, तो प्रेशर जो होगा that will be less than P naught है, हमें पता है। Pressure of, pressure of solution will be less than P naught A, हाँ है ना। हम कहेंगे इतना है तो डिक्रीज इन वेपर प्रेशर कितना होगा? 60 by original vapour pressure which is 760।
Decrease in vapour pressure delta P by original vapour pressure of pure solvent, इसको बोलते हैं relative lowering of vapour pressure. जो delta P by P naught है इसे क्या बोलते हैं? Relative lowering of vapour pressure. Decrease in vapour pressure by original जो प्योर सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर था, इसको हम क्या बोलते हैं? Relative lowering of vapour pressure. समझ आया या नहीं आया बच्चों? गाइस ये चीज क्लियर हो गई? तो जो relative lowering of vapour pressure है that is nothing but equal to mole fraction of solute in solution. हाँ या ना? राइट, तो ये फॉर्मूला भी इंपॉर्टेंट है। That is equal to mole fraction of solute in solution. We are talking about non volatile solute. सारी जो बात चल रही है वो किसके लिए चल रही है? नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट के लिए। ठीक है बच्चों, कोई डाउट यहाँ तक किसी बच्चे को? एक और चीज गाइस, यार ये फॉर्मूला जो है ना, इसमें जो स्कूल में थोड़ी दिक्कत आती है बच्चों को। दिक्कत क्यों आती है? वहां पे हम कहेंगे मोल फ्रैक्शन को क्या लिख सकते हैं? It can be written as N B by N A plus N B, right? हम आर्बिट्रेरीली एज्यूम कर लेते हैं कि भाई जो तुम्हारा सॉल्यूशन है ना वो बहुत डाइल्यूट है, बहुत डाइल्यूट होगा तो can we ignore N B in comparison to N A, है ना? ये कब करेंगे? When the solution is very dilute, solute बहुत कम है एज कंपेयर टू सॉल्वेंट। लेकिन ये जो अप्रोक्सीमेशन है that is not always valid. हो सकता है अमाउंट ज्यादा हो सॉल्यूट की कि तुम उसे इग्नोर ना कर पाओ। तो गाइज अंडरस्टैंड करो, जब भी हम जेई के क्वेश्चंस कर रहे होंगे एटलीस्ट हम X B is X B, it is not equal to N B by N A, it is N B by N A plus N B. Clear है गाइस? यहां तो कोई डाउट? ओके, एक क्वेश्चन दे रहा हूं, सुनो। हमें दे रखा है 4.375 gram of substance, of substance when dissolved in 336 gram of water lowered its vapor pressure by 0.5 mm.
Okay guys, clear है यहाँ तक? 0.5 एम एम। हमें दे रखा है vapour pressure of water, pure water basically, is 25 mm. Calculate molecular mass of solute. बच्चों पहली चीज यार, जरूरी नहीं है कि तुम हमेशा relative lowering of vapour pressure के टर्म में ही सोचो, लेकिन फॉर्मूले में अगर हमें डिक्रीज इन वेपर प्रेशर दे रखा है as 0.5 mm, it is always better to use this formula. ठीक है, हम क्या कहेंगे इसमें, can we से 0.5 बाय 25 क्या देगा, relative lowering of vapour pressure. Now that is equal to mole fraction of solute in the solution. Can I write this down as 4.375 by X, X being the molecular mass, divided by 4.375 by X plus 36 by 18. हाँ या ना? क्लियर है गाइस? यहां से हमारा x आ जाएगा। लेकिन गाइस यू कैन अंडरस्टैंड ये इक्वेशन कोई खास अच्छी है नहीं, टफ है, और बच्चों की मैथ्स कितनी अच्छी होती है वो भरोसा नहीं होता। तो I will give you another formula जिसमें अप्रोक्सीमेशन, मतलब यहाँ पे लोग क्या करते हैं, अगर स्कूल के हिसाब से कर रहे हो हम सीधा इसे हटा देंगे, एक्स निकाल लेंगे, will simply treat it as N B by N A. ठीक है ना guys? Now that is the easy part जो स्कूल में हो जाता है, हम इसे इग्नोर नहीं कर सकते। So I will give you another formula which is better. हम कहेंगे डेल्टा पी किसके बराबर था बेटा, delta P by P naught A was X B, हाँ है ना, and we know P total is, या P total is P naught A X A, हाँ है ना, या मैं इसको लिख सकता हूँ P total by P naught A is X A, हाँ है ना, right guys? You divide both of them, you divide both of them, तुम्हारा आएगा delta P by P total is equal to X B by X A. या फिर मैं अब इस पूरे को हटा के सीधा फॉर्मूला लिख देता हूं which is better. Can we से delta P by P total will simply be X B by X की जगह मैं N B by N A लिख सकता हूं, नहीं लिख सकता हूं? बताओ। मोल फ्रैक्शन की ratio is same as mole की रेशियो, हाँ है ना? यार इससे वैल्यू बड़ी आसान आ जाएगी, तुम रियलाइज करोगे ऊपर से भी ये काम कर ही आ सकते थे, लेकिन बच्चे उस टाइम पे उनका दिमाग कितना चलेगा इट डिपेंड्स। ये फॉर्मूला कैसे हेल्प करेगा, हम कहेंगे 0.5 was the मतलब this was the decrease in vapour pressure. हाँ है ना बच्चों, ये चीज क्लियर हो रही है नहीं हो रही है? This was basically P naught A minus P total, हाँ है ना? और हमें पी नॉट ए कितना दे रखा है? 25। तो what is the pressure of solution guys? भाई अगर हमारा 0.5 डिक्रीज इन वेपर प्रेशर है और ओरिजिनली प्रेशर हमारा प्योर सॉल्वेंट का 25 था, तो what is the pressure of solution now? 24.5. Don't you think it will be better 0.25 by 24.5 is equal to 4.375 by x over 36 by 18? Oh, 0.5, my bad. 0.5. Clear है या नहीं बच्चों? गाइस ये चीज क्लियर हुई या नहीं हुई? इस फॉर्मूले में हमने कोई अप्रोक्सीमेशन नहीं करी है, ठीक है ना बच्चों? So this formula is better, this formula is better. लेकिन अंडरस्टैंड करने की चीज क्या है भाई, ये relative lowering of vapour pressure नहीं है। This is not relative lowering of vapour pressure. अगर तुम्हें क्वेश्चन में proper relative lowering of vapour pressure दे रखा है तो फिर तो तुम उसको एक्स बी के बराबर करोगे, not N B by N. Getting the idea guys? Delta P by P total is not relative lowering of vapor pressure. Delta P by P naught is relative lowering of vapor pressure. लेकिन अगर तुम्हें वैल्यूज ऐसी दे रखी है कि relative lowering of vapour pressure के बजाय बाकी इंफॉर्मेशन दे रखी है, it's better to use this formula जो मैंने अभी लिखा है। हाँ या ना बोलो गाइस। ओके, एक काम करते हैं, एक और क्वेश्चन करते हैं। Let us do another question guys. हमें वेपर प्रेशर पूछा गया है of one molal solution of non-volatile solute. Okay guys, in water. ठीक है ना, ये हमें निकालना है। गिवन है vapour pressure of water is 0.122 atmosphere. P naught A दे रखा है और पी टोटल पूछा है। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? अच्छा गाइस, ऊपर वाले में मैंने नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट कहीं लिखा था बाय the way, of a non volatile substance ये होना चाहिए था। यहाँ पे इट वॉज नॉट स्पेसिफाइड, लेकिन इट वॉज नॉन वॉलेटाइल। जब उसका प्रेशर नहीं दे रखा, वेपर प्रेशर ऑफ सब्सटेंस नहीं दे रखा, तो we are assuming it to be non volatile. ठीक है गाइस, राइट। यहाँ पे हमें दे रखा है गाइस, कैसे करोगे? अंडरस्टैंड करने की चीज क्या है, ये तीनों फॉर्मूले इंपॉर्टेंट थे। अगर हमें relative lowering of vapour pressure दे रखा है, एग्जैक्टली वही वैल्यू दे रखी है, जैसे जीरो पॉइंट जीरो फाइव, तो हम सीधा उसको एक्स बी के बराबर कर देंगे। ये जो मैंने फॉर्मूला बताया, दिस इज नथिंग स्पेशल, ये उसका सिंप्लीफाइड वर्जन है उसी फॉर्मूले का जो हमने ऊपर किया है, लेकिन उसमें हमें रिलेटिव लोअरिंग नहीं, ऐसे वैल्यू दे रखी होंगी कि प्रेशर दे रखा है और से डिक्रीज इन प्रेशर दे रखा है, pressure of solution and the decrease जो आया वो दे रखा है, उसके लिए फॉर्मूला बेटर है। अब यहाँ पे हमें पी टोटल पूछा हुआ है, हाँ या ना। पी टोटल क्या होगा? Can we simply say it is P naught A X A. क्यों किसी और फॉर्मूले पे जाएँगे हम, ठीक है ना गाइस, हम इस फॉर्मूले को यूज करेंगे। क्लियर है यहाँ तक? कोई डाउट? क्या हो जाएगा हमारा? P total will be P naught A zero point one two two. Mole fraction किसकी पूछी गई है गाइस? यहाँ पे मोल फ्रैक्शन किसका है? ये वाटर का, सॉल्वेंट का। गाइस अब तुम्हें मोलैलिटी से क्या निकालना है? मोल फ्रैक्शन, वो भी किसका? सॉल्वेंट का। तो स्टेटमेंट सुनते आओ, वन मोलल को हम क्या बोलते हैं? One mole solute in one KG solvent. तो मान के चलो तुम्हारे पास मोल ऑफ सॉल्यूट कितने हैं? वन। मास ऑफ सॉल्वेंट कितना है? One KG. So if I write down this expression, do you realise कि हमारा मोल फ्रैक्शन ही आएगा सॉल्वेंट का। एक केजी सॉल्वेंट दे रखा है, these are the moles of solvent by solvent plus solute. Question is over, खत्म क्वेश्चन। ये बताओ समझ में आया नहीं आया, या सिर के ऊपर से गया?
लास्ट में वन कैसे?
Because we have got one mole solute in one KG solvent. Molality से हमने सीधा मोल फ्रैक्शन पे गए और कुछ नहीं किया है। ये बात अलग है कि यहाँ पे हमने मोल फ्रैक्शन सॉल्यूट की नहीं चाहिए थी, हमें सॉल्वेंट की चाहिए थी, तो मैंने बस वो एक्सप्रेशन लिख दिया। हाँ बेटा, ये जो मैंने ब्रैकेट में लिखा है या क्या बेटा, P total will be P naught A X A, P naught B X B तो है ही नहीं, क्योंकि सॉल्वेंट हमारा वॉलेटाइल है, solute is non volatile. P naught A हमें दे रखा है, vapour pressure of pure water दे रखा है zero point one two two, into हमें क्या चाहिए? मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट। ये हमारा मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट कैसे आ रहा है? वन मोलल को मैंने लिख दिया one mole solute in one KG solvent, मतलब थाउजेंड ग्राम सॉल्वेंट में एक मोल सॉल्यूट है। सॉल्वेंट वाटर है तो थाउजेंड बाई एटीन ये मोल ऑफ सॉल्वेंट देगा, divided by mole of solvent plus mole of solute. बस क्लियर हुई ये चीज या नहीं हुई गाइस? ऑनलाइन वाले बच्चों रेस्पॉन्ड विद यस और नो कि हाँ सर समझ में आ गया,
Yes sir.
आ गया। एक और क्वेश्चन दे रहा हूँ, लेट मी नो कि समझ में आया या नहीं आया, उस क्वेश्चन को कैसे करना है। हमें vapour pressure of, this would be too easy, चलो मैं दे देता हूँ। प्योर वाटर दे रखा है as 23.76 torr. What is the vapor pressure of solution when 100 gram water and 100 gram glucose are added? क्या एक्सप्रेशन बनेगा बच्चों बताओ, निकल जाए तो बता देना। एक्सप्रेशन ही चाहिए मुझे, सॉल्व मत करने बैठ जाना। मेरे ख्याल से कोई दिक्कत ही नहीं आनी चाहिए बच्चों को इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं इतने लिख देता हूँ। हमें दे रखा है एक solution of n butane, solution मैं पूरा लिखता हूँ, सॉल्यूशन ऑफ एन ब्यूटेन जिसका पी नॉट वैल्यू दे रखी है 1823 टॉर एंड एन पेंटेन जिसका पी नॉट वैल्यू हमें दे रखी है 521 टॉर, 521 टॉर। इनको हमने मिक्स किया एंड हमें एक सॉल्यूशन बनाया, solution contained 10% N butane and 90% N pentane by weight. पूछा गया है फाइंड पी टोटल, पहला पार्ट, इसको मैं पहला पार्ट लिख दूं।
Find P total. Guys ऊपर वाला क्वेश्चन हो गया नहीं हो गया? मेरे ख्याल से ऊपर वाले क्वेश्चन में कोई दिक्कत ही नहीं आनी चाहिए। पी टोटल हमें पूछा गया है, हम कहेंगे glucose doesn't, it is a non volatile solute, it doesn't go into vapour phase, so it is going to be simply 23.76 100 by 18 over 100 by 18 plus 100 by molecular mass of C6H12O6 which is 180.
Sir ऊपर एक हंड्रेड बाय एटीन क्यों आया मास ऑफ ग्लूकोज अच्छा सॉल्वेंट का
Solvent, solvent का मोल फ्रैक्शन लेंगे ना बेटा। Relative lowering of vapour pressure is equal to mole fraction of solute. ये तीनों फॉर्मूले वहीं से आ रहे हैं, एक ही जगह से आ रहे हैं। P total equal to P naught A X A, relative lowering of vapour pressure is equal to mole fraction of solute, and delta P Y pressure of solution equal to N B by N A. तीनों फॉर्मूले एक ही चीज से आ रहे हैं, एक ही इक्वेशन से। क्लियर है गाइस? ये एक्सप्रेशन हो गया नहीं हो गया तुम्हारा ऊपर वाला? नीचे वाला कैसे करोगे गाइस? हमें परसेंटेज बाय वेट दे रखा है, हमारा काम एक ही है, मोल फ्रैक्शन निकालना। ठीक है ना गाइस? मैं एक्सप्रेशन लिख दूं? नो, ओके गाइस, एक बार क्वेश्चन नोट कर लो, उसके बाद मैं लिखना शुरू करता हूँ, that would be better. Question लिख लिया गाइस? ये बच्चे यहाँ पे क्या कर रहे हैं? ओके फाइन गाइस, हो जाए तो बता देना।
लिख लिया सर।
लिख लिया? Good. And will have does this seem correct?
बताओ। पहले हमने मोल फ्रैक्शन निकाल ली और फिर हमने प्रेशर टोटल को कैसे लिखा, पी नॉट ए मतलब P naught of butane into mole fraction of butane plus P naught of pentane into mole fraction of pentane. हाँ है ना गाइस, क्लियर है या नहीं? कोई डाउट यहाँ तक बताओ गाइस। हमें पूछा जाता है अगर composition in vapour phase Y of butane पूछा गया है, वो क्या आएगा? It is going to be this by this. ये हमारा दोनों ही solute and solvent are volatile, हाँ है ना, दोनों का अगर वेपर प्रेशर प्योर कंपोनेंट का दे रखा है, both are volatile. It is going to be 1823 X B by P total. हाँ है ना बच्चों,
ये वोलेटाइल
हाँ दोनों ही वॉलेटाइल थे ना बेटा, दोनों क्या पी नॉट वैल्यूज दे रखी थी हमें।
ये वाला वोलेटाइल
क्लियर हुई ये चीज या नहीं हुई गाइस?
Yes sir.
नेक्स्ट हमें पूछा गया है what is the mole fraction of butane in solution if total vapor pressure is 760 torr. Guys, question समझ में आया? मतलब अब हमें जो 10% और 90% दे रखा था वो नहीं है, this is separate. हमें टोटल वेपर प्रेशर दे रखा है 760 टॉर है, then what is the mole fraction of butane in solution? I don't think इसमें कोई भी दिक्कत आनी चाहिए। 1823 इंटू एक्स मान लो, ये ब्यूटेन का ही प्रेशर था, vapour pressure of pure B, pure butane into its mole fraction plus 521 into 1 minus x should be equal to what guys? Should be equal to 760. कुछ समझ में आया या नहीं आया?
सर आ गया।
आ गया गाइस, क्लियर है यहाँ तक? Well that's nice. हाँ बेटा, ये जो एक्स है, हाँ this is X B. Guys clear है यहाँ तक? कोई डाउट बच्चों बोलो, कोई डाउट नहीं? Well that's nice. अब एक काम करते हैं, तो थोड़ा सा और पढ़ा देता हूँ, उसके बाद I will give you a sheet to do, you do that sheet and let me know. ठीक है गाइस, थोड़ा सा और पढ़ते हैं। फॉर्मूले बेसिकली इसी नहीं फॉर्मूले के ऊपर बेस्ड कोई शीट होगी तुम्हारी, जो अभी तक हमने करे। अभी तो मैं थ्योरी पढ़ा रहा हूँ तुम्हें थोड़ी एक्स्ट्रा, उसके ऊपर बेस्ड तुम्हारे अभी क्वेश्चन नहीं है।
ठीक था सर।
आ, नहीं, you will do it at home, ठीक है ना गाइस? हो गया यहाँ तक, ओके। अब आते हैं यार, हमने आइडियल सॉल्यूशन की बात करी थी guys, we discussed ideal solution जो राउल्ट्स लॉ को फॉलो कर रहा होता है एट ऑल कॉम्पोजिशंस। हाँ है ना बच्चों? अब गाइस ये तो बड़ी एक जनरल स्टेटमेंट होगी कि राउल्ट्स लॉ को फॉलो कर रहा है, राइट? आइडियल सॉल्यूशन हमें मतलब वैसे कैसे पता चलेगा? Just by looking at the solution के ये आइडियल है। हम कहते हैं आइडियल सॉल्यूशन के अंदर देखो गाइस सॉल्यूशन कैसे बनता है, सॉल्यूट और सॉल्वेंट को मिला के। अगर हम कहें कि जो ए ए इंटरेक्शंस हैं या बी बी इंटरेक्शंस हैं, मतलब सॉल्यूट सॉल्वेंट की जो इंटरेक्शंस हैं आपस में, आपस में इन the sense solute की सॉल्यूट के हाथ, सॉल्वेंट की सॉल्वेंट के हाथ, जब तुमने उन्हें मिक्स किया तो अब इंटरेक्शंस किसके बीच में होगी? सॉल्यूट और सॉल्वेंट के बीच में। हम कहेंगे अगर ये interactions are same as solute solvent interaction, मतलब तीनों इंटरेक्शन तुम्हारी लगभग सेम है, स्ट्रेंथ उनका ऑलमोस्ट सेम है, then we say the solution that is formed is a ideal solution. Clear है बच्चों? A B interaction and B B interaction are almost equal to A B interaction, then we say that the solution is ideal. Clear है बच्चों? गाइस कोई डाउट यहां तक? तो इसके एग्जाम्पल देखते हैं। ब्रोमोइथेन, क्लोरोइथेन, ऑलमोस्ट सेम कहना चाह रहे हैं हम, ठीक है ना guys? N hexane, N heptane. तुम रियलाइज करोगे ऐसा नहीं हो रहा कि तुम्हारा एक में से हाइड्रोजन बॉन्डिंग है और एक तुम्हारा वैसे ही पड़ा है, जस्ट वेरी वीक फोर्सेस, इस टाइप का हमारे पास केस नहीं है। आइडियल का मतलब है दोनों में लगभग सिमिलर काइंड ऑफ इंटरेक्शन, जैसे benzene and toluene, CCl4 and SiCl4। Clear है गाइस? दे जनरली फॉर्म, इस टाइप के सॉल्यूशन जनरली फॉर्म हमारा आइडियल सॉल्यूशन, मतलब इसमें तुम्हारा Raoult's law is followed. Clear है guys? At all compositions of solute and solvent. अब how to identify in terms of heat release या change in volume, criteria for formation of ideal solution, criteria for formation of ideal solution.
ठीक है गाइस, क्या क्राइटेरिया है? पहली चीज, जब तुमने सॉल्यूट और सॉल्वेंट को मिक्स किया, देखो गाइस जो इंटरेक्शन ऐसे देखो, जब हमने सॉल्यूट और सॉल्वेंट को मिक्स किया, सॉल्यूट सॉल्यूट इंटरेक्शंस कम हुई, सॉल्वेंट सॉल्वेंट की कम हुई और सॉल्यूट सॉल्वेंट की बनी। अब जो है, पहले तुम्हें एक तरीके तुम बॉन्ड ब्रेक कर रहे हो सॉल्यूट सॉल्यूट के और सॉल्वेंट सॉल्वेंट के, और फिर तुम बॉन्ड बना रहे हो सॉल्यूट सॉल्वेंट में। And if the interactions are almost similar, can we say heat release या absorb will be zero, delta H is going to be zero on mixing. तो एक तो ये हो गया हमारा delta H on mixing should be zero. Clear है गाइस? जब हमने या डेल्टा एच ऑफ मिक्सिंग या डेल्टा एच ऑफ सॉल्यूशन लिख सकते हो तुम इसे। आइडिया इज कि तुम्हारा जब सॉल्यूशन बना, हाँ बेटा, आइडियल वाले में जीरो होगा क्योंकि इंटर, हाँ आइडियल की बात करें, आइडियल सॉल्यूशन के लिए there is no heat released और एब्जॉर्ब। दूसरा delta V solution should be zero. ये अभी समझ में नहीं आया होगा, मैं अभी बताता हूँ, अब मैं इसे बताता हूँ। What do you mean by delta V solution equal to zero. हम कहेंगे भाई तुमने सॉल्वेंट ऐड किया थर्टी एम एल, सॉल्यूट ऐड किया टेन एम एल। अब जो सॉल्यूशन है अगर हमारा वो फोर्टी एम एल आ रहा है तो हम कहेंगे change in volume on addition of solute and solvent it is zero. मतलब ये जो डेल्टा वी सॉल्यूशन है it is V of solution minus V of solute and solvent. तुम रियलाइज करोगे नॉन आइडियल सॉल्यूशन में हो सकता है कि जब तुम इसे मिक्स कर रहे हो तो जो वॉल्यूम बन रही है that is not forty, it is forty one या थर्टी नाइन, ऐसा भी हो जाता है। सपोजिंग इंटरेक्शन स्ट्रांग हो गई, इंटरेक्शन स्ट्रांग हो गई तो they will be occupying lesser volume. अगर इंटरेक्शन वीक हो गई, सॉल्यूट सॉल्वेंट की interaction is weaker then solute solute and solvent solvent, तो they will be occupying more volume, it's going to be forty one. तो अब समझ आया डेल्टा वी सॉल्यूशन जीरो का मतलब क्या है, solution minus solute and solvent. Clear है? दिस बेसिकली जो मैंने एग्जांपल लिया, this is example of ideal. और तीसरा तो हमने कहा ही था कि it should follow Raoult's law at all temperature and concentration, obey Raoult's law at all temperature and concentration. समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? क्लियर है guys? Non ideal solution will discuss in next class कि नॉन आइडियल में कौन से केस बनते हैं। दो बनते हैं, एक positive deviation from Raoult's law, एक negative deviation, depending upon bonds बाद में जो है सॉल्यूट सॉल्वेंट के दे आर स्ट्रॉन्गर या वीकर गाइस। ठीक है बच्चों, यहाँ तक किसी भी बच्चे को कोई भी डाउट है तो बताओ।